हेलो स्टुडेंट आपका स्वागत है आपके चैनल साइन्स सिटी क्लासेस पर जैसे लास्ट वीडियो में है फर्स्ट वीडियो जिसमें मैंने आपको यह बताया था कि आपके क्लास की पृतियक वीडियो में चैप्टर चैप्टर के टॉपिक, टॉपिक के आपके नुमेरिकल्स इसके अगॉर्डिंग करूँगा तो आज मैं आपका जो फर्स्ट वीडियो आपके इस क्लास पर अप्लोड होगा, recorded वीडियो होगा, इस वीडियो में आपको मैं जनरल साइंस की बारे में बताता हूँ कि जनरल साइंस क्या होती है, साइंस किसे कहते हैं, साइंस का नाम साइंस ही क्यों पढ़ा है, साइंस के पार्ट क्या होते हैं, तो यह सब पढ़ने के लिए आप लोग यानि विज्ञान का पर्जे सबसे पहले बात करते हैं कि यह जो साइंस को हम लोग विज्ञान जो है विज्ञान यानि साइंस विज्ञान किसे कहते हैं विज्ञान होता क्या है इसका जो नेम है वो साइंस क्यों पढ़ा हुआ है साइंस काई नाम क्यों दिया गया है और भी नाम दे सकते थे यहां पे तो एक सब्द होता है जिसका नाम है सिनीटिया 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 का मतलब होता है अपने चारो और उपस्तित बस्तुओं का ग्यान ग्यान का मतलब अपने चारो और उपस्तित जैसे हम अपने चारो और जो भी देखते हैं तो उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं उसी को हम लोग कहते हैं विज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् विज्ञान, विज्ञान को दो सब्दों में हमने बाटा है जैसे वी और ज्ञान, वी का मतलब होता है विस्तरत रूप से और ज्ञान का मतलब होता है जाने ना, जान, हमारी चारों तरफ जो भी हमें दिखाई दे, जो भी हमें कोई भी पदार्थ या कोई भी भस्तू जिसक को हम लोग कहते हैं बिग्यान का सीधा सा मतलब यह है अगर आप से कोई पूछता है बिग्यान क्या है या बिग्यान किसे कहते हैं तो आप तरह मता सकते हो बिग्यान बिग्यान का मतलब है अपने चार और पस्तित बस्तुमों के बारे में जानकारी करना या जो भी बस्तुम पार्ट बताया गया है Science Science को तीन पार्ट हो में हम लोग पढ़ते हैं Physics Chemistry and Biology Physics जो हमारी होती है और Chemistry होती है इसका एक नाम हम लोग देते हैं जिसको बोला जाता है Non-Living यानी Non-Living Non-Living Things के बारे में जो पढ़ते हैं जैसे Physics है बारी Chemistry है हम बात करते हैं Biology के बारे Biology क्या है कि Living Things के बारे में हम बात करें किसके बारे में बात करें Living Things के बारे में बात करें तो हमसे अगर कोई पूछता है कि Science का जो फार्ट है यह हमें पढ़ना होगा जैसे आपको बताएं आप लोग स्टार्टिंग से जो भी स्टार्ट अप होता है हमारा हम यहां पर बात कर रहे हैं साइंस क्या है यानि विग्ज्ञान तो विग्ज्ञान को तीन पार्ट में बताएं गया है फर्ष्ट पार्ट हमारा है जिसको हम लोग बोलते हैं फिजिक्स सेकिंड पार्ट हमारा है जिसको हम लोग बोलते हैं केमिस्ट्री थर्ड पार्ट हमारा है जिसको बोलते हैं बाइलोची बाइलोची फिजिक्स को बहुतिक विग्ज्यान, केमिस्ट्री रसाइन विग्ज्यान, रसाइन विग्ज्यान, बाइलोजी जीव विग्ज्यान, साइन्स की कई ब्रांचे से हैं, बट जो हमारा स्लेवर्स है, इस स्लेवर्स में हम फिजिक्स, केमिश्ट्री, बाइलोजी पार्ट्स पढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं हम फिजिक्स के बारे में फिजिक्स क्या है या बहुत एक विज्ञान किसे कहते हैं बहुत एक विज्ञान होती ही क्या है बहुत एक विज्ञान जिसको बोलते हैं फिजिक्स हमसे पूछता है बहुत विज्ञान क्या है या बहुत विज्ञान किसे कहते हैं देखिये फिजिक्स को हम प्राक्रतिक ग्ज्ञान भी कहते हैं इसका रीजन क्या ए विज्ञान की एक ऐसी बरांचिस है छिसके अंतरगत अपने आसपास चारों और जैसे प्राक्रतिक गठना प्राइब बात करें हम आपने देखा होगा बारिस का होना सुवए हो साम के समय सूर का लाल होना तो ये सब कहां से आता है यी जो भी हम टॉपिक पढ़ते हैं फिजिक्स में पढ़ते हैं तो कोई पूछसा हैं हमसे फिजिक्स क्या रह h dirtPlars तो फिजिक्स में बिटा बताते हैं विज्ञान की वह साखा जिसके अंतरगत प्राकृतिक गटनाए दैनिक गटनाए उर्जा इत्यादी के बारे में अध्यान किया जाता है किया जाता है उसे बोट एक बिज्ञान कहते हैं विज्ञान की वह साख़ा जिसके अंतरगत प्राकृतिक गटनाए देने गड़नाए उर्जाए इत्यादी के बारे मध्यन किया जाता है उसे बहुते विग्यान कहते है जैसे प्राक्ति गड़नाओं के बारे में बात करें आपने देखा होगा कि बारिस का होना देने गड़नाओं के बारे में बात करें इसे दिन रात का होना सुवे के समय दिखाई देता लेकिन दिन में नहीं दिखाई देता इतना आपने देखा होगा आसमान का रंग नीला होना बारिस के समय आपने देखा होगा कि आकास में सात रंग होगा कि हमें सम्मू दिखाई देता है ये सब जो भी घडना है वो सभी हम physics में पड़ते हैं सेकंड chemistry जिसे बोलेंगे रसाईन विग्यान chemistry chemistry रसाईन विग्यान क्या होती है कोई हम से पूछता है विग्यान की ऐसी साखा जिसके अंतरगत कोई पदार्थ के रासायनिक गुड़ों के बारे में उसकी संगच्रा के बारे में अध्यन करते हैं उस साखा को बुलते हैं रासायन बिग्जान यहनी बिग्जान की वह साखा जिसके अंतरगत पदार्थों के रासाइनिक गुण तथा उनकी सरचना इत्यादी के बारे में अध्यान किया जाता है उसे रासाइन विज्ञान कहते हैं जैसे एक्जामपल की बात करें से पानी है पानी का अर्सुत क्या होता है एच टू तो हमने देखा है पानी किस से मिलाएं हाइड्रोजन और ऑक्सियन के मिज्ञर से या हमने लिए नमक नबहें एड्रोजन तो नमक किसे मिलाएं सोडियम और क्लूरेन से तो ये जो हम किसी भी पदार्थ के बारे में उसके बौतिक गुड़ों के बारे में रासाइन गुड़ों के बारे में उसकी संरचना किस परकार की है इत्यादी के बारे मैं दिन करते हैं उस विज्ञान की साखा को कहते हैं रसाइन विज्ञान नम्र थरड आता है हमारा जीव विग्यान जीव विग्यान जिसे बोलते हैं बाई लॉजिय बाई लॉजिय देखिए बहुति बिज्ञान रसाइन बिज्यान दो बिज्यान की ऐसी साखाई जिसमें हम Non-Living Things के बारे महत्यन करते हैं लेकिन जीबborn बिज्यान की वह साखा होती हैं जिसके बारे हम Living Thin दो बात करते हैं है तो बीज्यान की वह साखा जिसके अंतरगत जीव जन्तुओं तथा पेड़ पौदों आदी के बारे में अध्यन किया जाता है उसे जीव बिग्ञान कहते हैं जैसे आपकी 9-10 क्लास में जीव बिग्ञान होती है फस्टियर 12 में आपने देखा जीव बिग्ञान में दो पार्ट हो जाते हैं एक आपका हो जाता है वनस्पती विग्यान वनस्पती विग्यान एक आपका रहता है जन्तु विग्यान जन्तु विग्यान यानि जीव जन्तुओं के बारे में इंसेक्ट्स इन सभी के बारे में जो अध्यन करेंगे वो जन्तु विग्यान जिसे बोटनिक आ जाता है, फिर्ड पौदों के बारे मद्यन किया जाता है, फंजाई का वक्त, इन सभी के बारे मद्यन किया जाए, वो पनस्पति विज्ञान और ये जन्तु विज्ञान, तो आपको विज्ञान की तीन साखाएं, physics, chemistry, biology, physics क्या है, chemistry क्या है, biology क्या है, तो इन सभी के बारे में, आपका जो अध्यन किया जाता है, तो इन सभी से create होगे क्या बनी हुई हमारी विज्ञान, यानि जानकारी, जो भी हमें दिखाई दे अपने आस पास, उसके बारे में जानकारी प्राप्त की जाती है, उसी को विज्ञान कहते हैं, दूसरा, आपको पेटा, क्लास में, मैं आपको बिलकुर notes की तरह पढ़ाऊंगा, आप अपने अच्छे notes भी बना सकते हैं, जो वीडियो चल रही होती है, आप उसका इसकी स्वाड ले सकते हो, और उससे अपनी content, बहुत अच्छे से आपके notes, और ये notes आपके लिए जो आपका exam आने वाले इसके लिए बहुत ही है, नोट्स होने वाले हैं, तो इसलिए आप लोग इसका चाहो, इसकी स्वाड ले सकते हो, आपका, क्योंकि आपकी जो notes है ना, तो वो notes हमने यही से आपको start कराया है, तो आप इसकी स्वाड ले सकते हो, तो बच्चो आपने, आज हमने विज्ञान के बारे में, विज्ञान की जनरल introduction के बारे में, आपको physics क्या है, chemistry क्या है, biology क्या है, इन सभी के बारे मताया, आगे बात करते हैं, जिस प्रकार से, जिस प्रकार से, इसे फ्रस्ट बात करें, बहुत एक, बिज्ञान के जनर्ग, सेकेंड रसाइन, विज्ञान के जनर्ग, जीव विज्ञान के जनर्ग, बहुत बिज्ञान के जनर्ग, फादर ओफिजिक्स, फादर ओफिजिक्स यानि बहुत से बहुत से बहुत से बहुत बड़ा योगदान दिया, आज जिसकी बज़े से, आज इनी योगदानों की बज़े से, जो हमारी साइंस में इतनी, फिजिक्स में हैं, केमिश्ट्री होएं, बायलोजी हो, साइंस में इतनी, जो भी हमारे वेग्यानिक लोग जैसे, आज हम चांद पर भी पहुँछ चुके हुए हैं, उसके बाद कि जो भी जानकारी है वो बैग्जानकों के द्वारा ही हुई है हमें कि एक के बाद एक कोई ना कोई एक्सपेरिमेंट होता रहा है उसके अकॉर्डिंग आज हम लोग चांद पर भी पहुंच चुके हुए है दूसरी बात आपसे का जाए बहुते बिज्ञान के जनक किसे का जाता है कि यानि फादर और फिजिक्स कौन है फादर और फिजिक्स कहते किसे है तो फादर और फिजिक्स में सबसे पहले नाम अगर लेना चाहेंगे जिन्होंने physics की बिलकुली physics को बदल के रख दिया कोई भी आपका topic हो जैसे आपने सबसे famous जिनका Isaac Newton यानी जिनके नाम के आगे respect देंगे Sir Isaac Newton तो उन्होंने gravitational force बताया जिसके उनका कोई भी ऐसा छेतर नहीं है जिसक में जिसमें उन्होंने अपना कोई ना कोई युगदान ना दिया हो चाहिए आपका वो हमारा kinematics हो या हमारा कोई भी light optics हो सभी में उन्होंने अपना कोई ना कोई युगदान दिया है तो Sir Isaac Newton को भी बोला जाता है लेकिन यहीं अगर बात करें आधनिक जनक की आधनिक जनक की बात करें तो जिनका नाम लिया जाता है गैली लियो क्या नाम लिया जाता है गैली लियो गैली लियो को आधनिक बिग्यान का जनक का जाता है यानि आधनिक बहुत बिग्यान का जनक गैली लियो और बहुत विग्यान जनक सर आईजेक न्यूटन कई बुक्स में प्लांक बैग्यानिक जो थे उनका भी नाम दिया हुआ है तो आप उनको भी लिख सेक्टियों कि फिशिक्स में उनका भी बहुत बड़ा युगदान है बात करते हैं रसाइन विग्यान के जनक कड क्या हैं पदार्थ क्या हैं अडू क्या है यूगिक क्या है जब हमें स्मॉल पाइटिकल से जॉइन करके मॉलिक्यूल्स मिलें मॉलिक्यूल्स को राद कंपाउंड मिलें तो जो जनक बोला गया है रसाइन विग्यान का जनक जिसने का जाए तो उनका नाम है एन्टीनो एन्टीनो लेवो सी है एन्टीनो लेवो सी है जी बिग्यान ये नक अरस्तू को कहा गया है तो हमारी ये साइन्स है साइन्स बहुते बिग्यान रसाइन बिग्यान और जी बिग्यान तीनों से मिलके बनी हुई है जो बच्चे 9-10 क्लास में हम लोग अपना सलेबस में ये पढ़ते हैं तीनों को तो बहुत विग्यान के जनक सर आईजक न्यूटन आदुनिक अगर सब्दा आ जाए कहीं तो नाम हो जाए गैली लियो तो आप सबी बच्चे जो भी वीडियो में आगे नेक्स टाइम अगर आपका प्यार ऐसे ही मिलता रहा और आपकी उम्मीद से ही मुझे में भी मौटिवेशन होगा मेरे लिए महनत के लिए लगेगा मुझे बहुर महनत मुझे करनी चाहिए लेकिन आप अपनी जो नोट्स है उस नोट्स को बिलकुल बाकाईदा पीडियाप की तरह डालें आपके साइन्स सिटी क्लासिस जो मैंने बताया आपको साइन्स सिटी क्लासिस यूटूब चैनल है आपका इस यूटूब चैनल पर आप सब्सक्राइब केजिए बेल आइकन दबाईए और आगे के जो most updated वीडियो हों वह आपको वीडियो मिलते रहेंगे दूसरा chapter के जैसे ही आपका chapter end होता है chapter finish होता है chapter के बाद आपको link description में मिल जाएगी और telegram channel आपका search कर लेना जिससे आप join कर लेना टेलीग्राम जो चैनल आपका है इसी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पे आपकी चैप्टर वाई चैप्टर आपको पेडिया मिलती रहे गी और आप अपनी नोट्स घर बैठ कर अगर आपको बहुत ही समस्या है क्योंकि बहुत से घर पे यह भी प्रॉब्लम होती है इंकम के माध्यम से यूटूब के प्लेटफॉर्म से आप घर पे बैट के बहुत अच्छे से आप पढ़ाई कर सकते हैं आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी इसमें दूसरा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और टेली ग्राम से जुड़िये जिससे आपको आगे के जो भी वीडियो या जो भी पीडियाप है उसकी लिंक आपको मिलेगी और आपका प्यार ऐसा ही बना रहे उसके लिए आगे आपके लिए डेली हम कोई ना कोई वीडियो टॉपिक या कोई डालते रहेंगे नमस्कार बिटा